हाय एवरीवन, स्वागत है आप सभी का फिर से एक नए वीडियो में। तो दोस्तों आज हम बात करेंगे बैक्टीरिया या virus जनित रोगों के नाम की, जिन्हें मैं आज के इस वीडियो में आपको ट्रिक से याद कराने का प्रयास करूंगा। तो वीडियो में आप मेरे साथ अंत तक बने रहिएगा, क्योंकि जो जीवाणु या विषाणु से जनित रोगों के नाम आपसे दोस्तों प्रत्येक कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स में पूछे जाते हैं, तो यह जो टॉपिक है बहुत ही इम्पोर्टेंट हो जाता है। तो आपके स्क्रीन पर फर्स्ट ये ट्रिक है, टिंकू सीढ़ी में पटाखा बना है। तो वही टिंकू है जो गाना था, पल पल न माने टिंकू जिया, ठीक। तो देखिए, टे मीन्स होता है टिटनेस, और कु मीन्स कुष्ठ रोग, और से मीन्स सिफेलिस, और डी मीन्स डिफ्थीरिया, और मैं मीन्स मेनिंजाइटिस, और पी मीन्स प्लेग, और टा टा मीन्स टाइफाइड, और का का मीन्स हो गया आपका काली खांसी, ये नीचे मैंने लिख दिया है। और ब मीन्स बुटिलिज्म, इसको फूड पॉइजनिंग भी कहा जाता है, और ना मीन्स निफ्थीरी, और ना मीन्स निमोनिया, ठीक, और है मीन्स हैजा। तो ये आपके जीवाणु से होने वाले रोग हैं, उनके नाम हैं। तो आपको याद क्या रखना है, टिंकू सीडी में पटाखा बना है, ठीक। तो टिंकू, टिंग माने टिटनेस और कू माने कुष्ठ रोग, और सीडी सी मीन्स सिफेलिस और डी मीन्स डिफ्थीरिया, मैं मेनिंजाइटिस, प टाका, प प्लेग, टा टाइफाइड, का काली खांसी, ब बुटिलिज्म और ना निमोनिया, है हैजा। तो टिंकू सीडी में पटाखा बना है। अब ये इससे जो जीवाणु जनित जो ये मैंने आपको डिसीजेस के नाम बताए, इससे प्रभावित होने वाले कौन से बॉडी पार्ट हैं। तो टिटनेस से संपूर्ण आपका बॉडी प्रभावित होता है, इफेक्टिव, और कुष्ठ रोग से त्वचा, और सिफेलिस से जनन तंत्र, अंग्रेजी में जिसे रिप्रोडक्टिव सिस्टम कहते हैं, डिफ्थीरिया इससे फेफड़े प्रभावित होते हैं, मेनिंजाइटिस इससे मस्तिष्क प्रभावित होता है, बुटिलिज्म इससे पाचन तंत्र प्रभावित होता है, निमोनिया इससे श्वसन तंत्र प्रभावित होता है आपका, हैजा इससे पाचन तंत्र, प्लेग इससे लिम्फ नोड, टाइफाइड इससे आंतें, काली खांसी इससे श्वसन तंत्र आपके प्रभावित होते हैं। अब बात करते हैं virus जनित रोगों की। तो virus जनित रोगों की ट्रिक्स है, मेरी कैट एमपी की है, तो की और है ये यहाँ पर साइलेंट है। तो मे मीन्स मम्प्स और ई मीन्स इंसेफेलाइटिस और रा आर री रेबीज और आई मेरी आई इन्फ्लुएंजा। ठीक है, क्या क्या हो गया? मेरी M means mumps, E means encephalitis, R means rabies और आई मीन्स इन्फ्लुएंजा। और कैट सी मीन्स चेचक और ए मीन्स एड्स और टी मीन्स ट्राइकोमा। ट्राइकोमा आँखों का रोग भी है। और एम मीन्स मिजेल्स और पी मीन्स पोलियो। मिजेल्स को खसरा भी कहा जाता है, गांव की भाषा में माताएं जो निकलती हैं उनको। ठीक, तो अब इन डिसीजेस से कौन प्रभावित होता है? तो देखिए मम्प्स, इससे लार ग्रंथियां प्रभावित होती हैं। इंसेफ्लाइटिस, इससे मस्तिष्क ब्रेन प्रभावित होता है। रेबीज, इससे नर्वस सिस्टम प्रभावित होता है। इन्फ्लुएंजा, इससे श्वसन तंत्र प्रभावित होता है। चेचक, इससे संपूर्ण शरीर प्रभावित होता है, पूरे शरीर पर निकल आते हैं। एड्स, इससे आपकी इम्यूनिटी प्रभावित होती है, प्रतिरोधक क्षमता। ट्राइकोमा, यह आंखें प्रभावित होती हैं इससे। हर्पीस, इससे तंत्र का तंत्र। मिजेल्स से आपके फेफड़े और त्वचा प्रभावित होती है। पोलियो से आपकी हड्डियां कमजोर होती हैं। कुछ ये इम्पोर्टेंट टीकों के नाम हैं। बीसीजी का टीका आपका लगाया जाता है टीबी में, और डीटीपी का टीका डिप्थीरिया, टिटनेस और काली खांसी में लगाया जाता है, याद रखना। एचआईवी का टीका लगाया जाता है हीमोफिलस इन्फ्लुएंजा में, और एमएमआर का टीका लगाया जाता है मम्प्स, मीजल और रुबेला वायरस के इन्फेक्शन के लिए, और रोटा वायरस टीका लगाया जाता है रोटा वायरस एट के लिए। ठीक, तो ये कुछ जीवाणु जनित और विषाणु जनित रोगों के नाम थे।